नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत है TMA के इस प्लेटफॉर्म के ऊपर, जहां पर आज हमने जो एक और पार्ट हमारा बच गया था मॉडल्स का, जिसके पार्ट वन की हमने बात कर ली है। मॉडल्स से संबंधित कुछ प्रश्नोत्तरी की हम बात कर रहे हैं, जिसमें पहले पार्ट के अंदर हमने 25 क्वेश्चंस की बात करी थी और उसके आसपास जुड़े हुए जितने भी आयाम थे उनको कवर किया था। आज के इस वीडियो में हम मॉडल्स का पार्ट टू लेकर आए हैं, जहां पर हम 25 के आसपास और क्वेश्चंस हैं। ये दोनों ही वीडियोस को देखने के बाद I don't think कि मॉडल्स के अंदर आपकी कोई भी चीज़ जो है वो बच जाती है। सारी चीज़ों को हमने इन दो वीडियो के अंदर कंपाइल किया है और क्वेश्चंस को बनाने का फॉर्मेट कुछ इस तरीके का है कि जो भी आपके आसपास का एक्सप्लेनेशन जो है वो कवर हो सके। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमारे जो फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, बेसिकली 26 है उस सीरीज के अकॉर्डिंग, लेकिन आज का फर्स्ट है ये। Students play in the classroom prohibition. ठीक है, प्रोहिबिशन का अर्थ होता है किसी भी चीज का निषेध। वन सेकेंड, हाँ जी, प्रोहिबिशन का अर्थ क्या होता है? निषेध होना किसी भी चीज का। ठीक है, हम पहले भी बात कर चुके हैं, जब हम निषेध कोई चीज का करना चाह रहे हैं सो वहां पर सबसे बढ़िया मॉडल हमारे पास कौन सा होता है? मस्ट नॉट। ठीक है, और वहीं पर अगर कोई स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, ठीक है, या फिर कोई स्ट्रॉन्ग नेसेसिटी है, नेसेसिटी है, स्ट्रॉन्ग ओब्लिगेशन है, तो वहां पर भी हम किसका इस्तेमाल करते हैं? मस्ट का। लेकिन वहीं पर अगर नेगेटिव बात अगर हमको शो करनी है तो फिर वहां पर हम किसका इस्तेमाल करेंगे? मस्ट नॉट का। So students must not, okay, यहाँ पे आपका एग्जैक्ट आंसर जो है वो क्या होना चाहिए? मस्ट नॉट जो है वो आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे आते हैं, इस क्वेश्चन को पढ़ें एक बार अच्छे से। Please tell me where he is, request की बात हो रखी है। ठीक है, अब रिक्वेस्ट के लिए हम जानते हैं कि सबसे बढ़िया मॉडल हमारे पास कौन सा है? वुड। ठीक है, वुड से हम रिक्वेस्ट जो है वो एक्सप्रेस करते हैं। यहाँ पर आप देखोगे may you please tell me where he is, आप जान रहे हो सेंटेंस ही सही तरीके से नहीं बन रहा है। मस्ट यू प्लीज, तो ये मस्ट भी नहीं आएगा, शुड यू प्लीज ये भी नहीं आएगा। आपके पास मात्र विकल्प कौन सा बनता है? वुड। वुड का इस्तेमाल हम कहाँ कहाँ पे करते हैं, एक बार फिर से मैं रिवाइज करवा लेता हूँ इसका। जब हम कोई विश करते हैं, जब हम कोई इमेजिनेशन करते हैं, साथ ही में जब हम कोई रिक्वेस्ट करते हैं, तो फिर वहां पर हम वुड का इस्तेमाल करते हैं। मे का इस्तेमाल हम कहाँ पे करते हैं? परमिशन के लिए करते हैं। इसके बाद एवरेज प्रोबेबिलिटी, और उसके बाद हम ऑप्टेटिव सेंटेंस के अंदर इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। वहीं पर बात करें मस्ट की, तो अभी मैंने बता दिया सारा इसका रूल। यहाँ पे हम इसकी बात करें तो मोरल ड्यूटी अगर हमको एक्सप्रेस करनी हो वहाँ पर हम इसका इस्तेमाल करते हैं शुड का, साथ ही में कोई एडवाइस हो तो वहाँ पर हम इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके लिए क्लियर होनी चाहिए। यहाँ पर हमने एक ही क्वेश्चन के अंदर इन सारे क्वेश्चन जो ऑप्शंस दे रखे हैं उनके जो भी यूजर्स हैं उनकी बात भी हमने कर ली है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ, और यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है आपका, there are no clouds in the sky it rain today. यहाँ पे देखना हमको इंडिकेशन क्या मिल गया है कि क्लाउड्स जो हैं वो नहीं है, मींस पॉसिबिलिटी कैसी हो गई है आपकी, ये आ, ये जो पॉसिबिलिटी है यहाँ पे नो क्लाउड्स है, तो मतलब यहाँ पे जो पॉसिबिलिटी बनती है वो बनती है लिस्ट पॉसिबिलिटी, मतलब कोई भी घटना की होने की संभावना न के बराबर है, ठीक है, बहुत कम चांसेस है कि वो घटना घटित होगी। तो ऐसी स्थिति में हम किसका इस्तेमाल करते हैं, हमारे लिए जो अप्रोप्रिएट मॉडल रहेगा वो रहेगा माइट। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, माइट जो है वो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। कैन नहीं रहेगा, मस्ट भी नहीं रहेगा, शुड भी नहीं रहेगा। अब माइट नहीं है इसका मतलब क्या हो जाएगा, नन ऑफ द अबव, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। माइट होता तो वो हमारा होता। अब इसमें जैसे प्रोबेबिलिटी की जब मैं बात कर रहा हूँ, प्रोबेबिलिटी की जब बात होती है तो प्रोबेबिलिटी हमारी कितने तरीके की होती है, तीन तरीके की, ठीक है। अब वो तीन तरीके की कौन कौन सी है, सबसे पहली हम बात करें तो वो होती है बिल्कुल लिस्ट, मतलब ना के बराबर उसके होने के चांसेस है। वहीं पर अगर नॉर्मल मतलब संभावना है कि ऐसा हो, और उसके बाद स्ट्रांग पॉसिबिलिटी अगर किसी चीज़ की है, ये तीन हमारे पास प्रोबेबिलिटी बनती है। लिस्ट अगर कहीं पर है तो वहाँ पे हम किसका इस्तेमाल करेंगे, माइट का। और अगर नॉर्मल कोई प्रोबेबिलिटी बनती है तो उस वहाँ पे किसका इस्तेमाल होगा, मे का। वहीं स्ट्रॉन्ग अगर कोई है तो वहाँ पे इस्तेमाल होगा मस्ट का। ये चीज़ें आपके लिए क्लियर होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम। He never think about the productivity of his investments, ठीक है। अब देखना यहाँ पे इस सेंटेंस को पढ़े और उसके बाद इसका मीनिंग जो है एक बार अपनी ओर से समझने की कोशिश करें, किस तरीके का भाव जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। He never think about the productivity of his investments. देखिए यहाँ पे आ, He never can think about the productivity of his investment. इस सेंटेंस को थोड़ा समझना, यहाँ पे आप देखोगे तो he never use to think, ठीक है ठीक है, बराबर है, सही बात है। यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा यूज टू। ये हमारे पास यहाँ पे कुछ चीज मिसिंग है, वो है हमारा पास्ट हैबिट जो है वो ऑप्शन में दे रखा होगा, ठीक है, तब आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, यूज टू जो है वो हो जाएगा, ठीक है। मतलब पास्ट में किसी इंसान की हैबिट्स हमको बतानी है, आदतन अगर कोई चीज होती है, मतलब वो पहले अपने इन्वेस्टमेंट्स के बारे में कभी भी सोचा नहीं करता था, ठीक है। सो वहां पे हम किसका इस्तेमाल करेंगे, यूज टू। पास्ट की हैबिट को बताने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, यूज टू का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर ये आपका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद इस क्वेश्चन को पढ़िए, are leaders fulfil their election declarations, ठीक है। अब इसको आप पढ़ोगे तो यहाँ पर आप देखोगे हमारे लीडर्स की ये नैतिक जिम्मेदारी बनती है। कैसी जिम्मेदारी है ये, मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो भी वो वादे करते हैं ड्यूरिंग इलेक्शंस उनको फुलफिल करना चाहिए। ये हमारी कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी। और इसके लिए हमारे पास दो तरीके के मॉडल्स आते हैं, पहला होता है शुड, इसके बाद सेकंड हमारे पास कौन सा हो जाता है, ओट टू, ठीक है। ये हमारे पास दो मॉडल है और हम शुड नहीं देख रहे हैं, सो इट मीन्स यहाँ पे हमारा एग्जैक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, ओट टू जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को पढ़िए एक बार। We obey the laws of land, ये भी हमारी कैसी ड्यूटी है, मोरल ड्यूटी है, मोरल ड्यूटी। और जब मोरल ड्यूटी होगी तो फिर वहां पर या तो हम किसका इस्तेमाल करेंगे, शुड का, या फिर हमारे पास विकल्प में क्या रहता है, ओट टू रहता है, ठीक है। ये दो हैं और यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन में क्या दिख रखा है, शुड जो है वो दे रखा है, तो इट मीन्स करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, शुड जो है वो इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, my father have arrived yesterday, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे कि मेरे पिताजी जो है वो कब आ गए थे, यस्टरडे को आ गए होंगे, ठीक है। ये इस तरीके का भाव है, यहाँ पे मतलब कोई चीज एग्जैक्ट हम समझ नहीं पा रहे हैं सेंटेंस के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे जो भाव बन जाता है वो बन जाता है पॉसिबिलिटी का भाव जो है वो बन जाता है, ठीक है। अब पॉसिबिलिटी देखो एक थोड़ा सा अब अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे, कुछ कॉमन सेंस अगर लगाए, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर आप इसको समझे तो विल के साथ यस्टरडे का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, इट मींस ये तो हमारा आंसर हो नहीं सकता, ठीक है। कैन, अब यस्टरडे को आना ये कोई काबिलियत नहीं है एक इंसान की, ठीक है, ना कोई एबिलिटी है, ठीक है। और ओट मतलब ये कोई नैतिक जिम्मेदारी नहीं है कि उनको यस्टरडे को आना चाहिए, तो आपके पास ऑप्शन एक ही करेक्ट बचता है, वो कौन सा है, माइट।
कभी कभार आप ऑप्शंस को अच्छे से एग्जामिन करके भी आप उनका आंसर जो है वो निकाल सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखते हैं। वॉक फास्ट लैस्ट, ये इसको समझना, जब आपको ये दिख जाता है लेस्ट, इसका मतलब है इसके आगे हम कौन सा मॉडल अप्लाई करेंगे, शुड का मॉडल अप्लाई करेंगे। लेकिन यहाँ पे है नहीं तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ द अबव। तो यहाँ पे एग्जैक्ट आंसर हमारा क्या रहेगा, शुड रहेगा, जो कि ऑप्शन में है नहीं, ऑप्शन में नन ऑफ द अबव है तो फिर वो हमारा आंसर रहेगा, ठीक है। अब आते हैं इसके ऊपर, he to go office then, मतलब देन का मतलब तब की बात है, ये पास्ट टाइम हमको दे रखा है, ठीक है, पास्ट टाइम दे रखा है और पास्ट में कोई हैबिचुअल एक्शन अगर हमको बताना है, अभी कुछ देर पहले हमने बात करी थी, वहां पर हम किसका इस्तेमाल करेंगे, यूज टू का इस्तेमाल करेंगे। यूज दे रखा है, टू यहाँ पे लग रखा है, आंसर क्या हो जाएगा, he use to go office then, ठीक है, ये हमारा एग्जैक्ट आंसर इसका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। पोलाइट रिक्वेस्ट मैंने आपको बताया था, अगर हमको बहुत ज्यादा पोलाइट रिक्वेस्ट करनी है तो फिर वहां पर हमारा मॉडल कौन सा रहेगा, कुड का इस्तेमाल हम करेंगे। अगर कोई विद्यार्थी इस क्लास को ही देख रहा है तो उससे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि पहले हमारा जो मॉडल का पार्ट वन अपलोड हुआ है उसको देख के आए, क्योंकि वहां पर हमने डिटेल्स में बहुत सारी बातें करी है, ठीक है। यहाँ पर जो हमारे कुछ क्वेश्चन उस क्लास के अंदर रह गए थे हम उनको कवर कर रहे हैं। पोलाइट रिक्वेस्ट की अगर बात करें तो यहाँ पर हमारे पास आंसर में क्या रहेगा, कुड रहेगा, ठीक है। मे का इस्तेमाल हम परमिशन के लिए करते हैं, ये अच्छे से बता रहे हैं। इसके बाद आगे अगला क्वेश्चन है, यू डाई सून, ये कर्स है, किसी को अभिशाप दिया जाना, इसका मतलब है ये कौन सा सेंटेंस है, ऑप्टेटिव सेंटेंस है। ये कौन सा सेंटेंस है, ऑप्टेटिव सेंटेंस है। और ऑप्टेटिव सेंटेंस को हम जानते हैं जनरली किससे शुरू होते हैं, मे से शुरू होते हैं और साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन से ये एंड होते हैं, ठीक है। यहाँ पे मे यू डाई सुन, ये आपका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को थोड़ा देखें। The servants remain in the house till we return, ठीक है। ऑर्डर अगर दिया जा रहा है, ठीक है, मतलब उनको ऐसा करना ही, ये उनका क्या है, जब यहाँ पे ऑर्डर दिया गया इसका मतलब सर्वेंट के लिए वो क्या हो गया, ओब्लिगेशन, एक बाध्यता होगी कि उनको वही काम करना है, ठीक है। ओब्लिगेशन के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, मस्ट का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, must. The servants must remain in the house till we return, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। You park the car in front of our house, अब यहाँ पे देख रहे हो एबिलिटी आ गया, ये तो 25 बार इस बात को बता चुका हूँ, जब भी आपको इस तरीके का सेंस देखने को मिले वहां पर कैन और कुड होगा, और यहाँ पर सेंटेंस के सेंस के अकॉर्डिंग आपका क्या आंसर आ जाएगा, कैन जो है वो आ जाएगा, ठीक है। करेज की बात करी है, करेज की बात हो चैलेंज की बात हो तो वहां पर हम किसका इस्तेमाल करेंगे, डेयर का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। यहाँ पर not to go outside, तो फिर यहाँ पर हम किसका इस्तेमाल करेंगे, I dare not to go outside, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। You too have taken care of your mother, ठीक है। अब यहाँ पर मोरल ड्यूटी है, कौन सी ड्यूटी है, मोरल ड्यूटी है। तो मोरल ड्यूटी के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, या तो शुड का इस्तेमाल करते हैं या फिर ओट टू का इस्तेमाल करते हैं। देखो यहाँ पे शुड नहीं आएगा, रीजन है इसके पीछे हमको टू दे रखा है, ठीक है। तो फिर ओट जो है वो आएगा, ये हमारा करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। ओट टू जो है वो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम। Teachers use cellphones in class, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज है, आप देखना यहाँ पे प्रोहिबिशन है, क्या है, प्रोहिबिशन है। अब स्ट्रॉन्ग होता है प्रोहिबिशन के लिए हम दोनों तरीके के मॉडल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि हम कैन नॉट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और मस्ट नॉट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर कोई लीगल बाउंडेशन है तो फिर वहां पर हम जनरली मस्ट को प्रेफर करते हैं, बाकी आप कैन नॉट जो है वहां से भी अपना सेंटेंस बना सकते हैं। यहाँ पर आपका इसके according teachers must can not use cellphones in class, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका कैन नॉट जो है वो करेक्ट आंसर आपका रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। It is ten the students be in class, ये स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, साथ में यहाँ पे हम इन्फरेंस की बात भी कर लें, मतलब हम निष्कर्ष की बात कर रहे हैं। जब दस बज गए हैं मतलब ये बच्चे कहाँ पर होंगे, निश्चित तौर पर वो क्लास के अंदर ही होंगे। Students must be in the class, यहाँ पे पॉसिबिलिटी के अकॉर्डिंग भी आपका मस्ट आ जाएगा, साथ में इन्फेरेंस के अकॉर्डिंग भी आपका मस्ट आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Stand by your brother, obligation है, ठीक है। अब यहाँ पर ओब्लिगेशन कहो आप इसको, आप इसको मोरल ड्यूटी भी कह सकते हो, क्योंकि जो सेंटेंस का भाव आ रहा है उसके अकॉर्डिंग मोरल रेस्पॉन्सिबिलिटी भी हो सकती है आपकी ये एबिलिटी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या आंसर हो जाएगा इसका, you should stand by your brother, ये आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। My grandfather travelled a lot, he speak five languages. अब देखना, अब पास्ट की बात हो रही है, पास्ट की उनकी एबिलिटी को बता रहे हैं कि वो पांच लैंग्वेज बोल सकते थे, ठीक है। अब यहाँ पे अगर यूज टू होता सो वो भी हमारा करेक्ट आंसर होता, उनकी हैबिट, हैबिट की बात भी हो सकती थी, लेकिन यहाँ पे एबिलिटी की बात हो रही है सेंटेंस के सेंस के अकॉर्डिंग, और हमको ऑप्शन में भी कुड ही दिख रहा है, तो यहाँ पर ये हमारा आंसर हो जाएगा। हम किसका इस्तेमाल करेंगे, कुड का इस्तेमाल यहाँ करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
I promised I would be on time, मतलब मैंने वादा किया था कि मैं ऑन टाइम रहूँगा। आई, अब इसमें देखिए यहाँ पे दो चीजें हैं, ऑब्लिगेशन है ये, ठीक है। अब यहाँ पे दो मॉडल्स आ सकते हैं, या तो कैन नॉट भी आ सकता है, ठीक है, या तो कैन नॉट भी आ सकता है या फिर मस्ट नॉट भी आ सकता है, ठीक है। दोनों ही आपके करेक्ट आंसर रहेंगे सेंटेंस के मीनिंग को अगर आप थोड़ा समझे तो। यहाँ पर आप देखोगे I must not be late, तो फिर मैं क्या नहीं हो सकता, लेट नहीं हो सकता हूँ। और वैसे भी नेगेटिविटी शो हमारे पास एक ही मॉडल कर रहा है इन चारों ऑप्शन में, तो ये हमारा मस्ट नॉट जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। You can't turn left here, you to turn right. अब देखना टू आ गया यहाँ पे, क्या आ गया पीछे, टू आ गया, तो मस्ट टू नहीं आएगा, कैन टू भी नहीं आ सकता और वुड टू भी नहीं आ सकता। हमारे पास एक ही विकल्प बचता है हैव टू, ठीक है। कभी कभार कुछ ऑप्शंस को देखते हुए भी हमारे आंसर जो है वो क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। हैव टू टर्न राइट। आगे बढ़ते हैं। We have got plenty of time, जब हमने ये बात कर ली है कि हमको कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है, तो फिर वहाँ पे हम किसका इस्तेमाल करते हैं, नीड नॉट का इस्तेमाल हम करते हैं, ठीक है। यहाँ पे we have got plenty of time option में आपके पास वी नीडंट है, तो वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, we needn't leave yet. Okay fine, clear. आगे बढ़ते हैं। The government do more to improve education, मतलब उनको ऐसा करना चाहिए, ये उनकी नैतिक जिम्मेदारी है। तो फिर यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, ओट अगर खाली टू पीछे दे रखा होता हमको तो हम ओट का इस्तेमाल करते, लेकिन यहाँ पर आपका आंसर क्या रहेगा, शुड रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर भी अगर ओट टू दे रखा होता तो ज्यादा करेक्ट ये रहता, ठीक है। बट यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग जो हमको ऑप्शंस दे रखे हैं और जिस तरीके का सेंटेंस है वहाँ पे हमारा शुड जो है वो करेक्ट आंसर रहेगा। It be nice to buy a new car but we can't afford it, ठीक है। अब इसमें देखना, it could not be nice, ये तो हमारा आंसर हो ही नहीं सकता इसका। It can not be nice, ये भी नहीं हो सकता। It can be nice to buy, नहीं, यहाँ पे थोड़ा इसके अंदर करेक्शन रहेगा, एक ऑप्शन आपको हटाना पड़ेगा कोई भी, थोड़ा इसको करेक्ट करके मैं लिख रहा हूँ। ये वुड अगर रहेगा तो आपका ये करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये इमेजिनेशन है, ठीक है। तो इस सेंटेंस में हम किसका भाव देख रहे हैं, तो इमेजिनेशन का भाव देख रहे हैं। So it would be nice to buy a new car but we can't afford it. अच्छा होता कि अगर हम नई कार खरीद पाते, लेकिन अभी वर्तमान में हम उसको अफोर्ड नहीं कर पाते। इमेजिनेशन भी कह सकते हो, ये विश भी है आपकी, ठीक है। आगे आते हैं, ये अंतिम प्रश्न है आपका मॉडल का। She has been studying hard for the exam so she to pass. यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग आपका जो एग्जैक्ट आंसर है वो क्या रहना चाहिए, इसको देखते हैं अपन।
अब यहाँ पर तो ब्लैंक स्पेस ही नहीं है। She has been studying hard for the exam, so she, इसके बाद आ, इसको थोड़ा करेक्ट करेंगे हम, इस बढ़ानी पड़ेगी, इसको पूरा ही मिटाएंगे हम पहले, तभी जाके ये सेंटेंस हमारा थोड़ा सही बनेगा। ठीक है, ये पास आप लिख देते हैं यहाँ पे। अब आप इसको देखें, she has been studying hard for the exam so she can pass. अगर वो अच्छा कर रही है, मेहनत अगर अच्छी कर रही है, तो निश्चित तौर पर ही वो क्या कर सकती है, एग्जाम पास कर सकती है। ठीक है, वो उसकी एबिलिटी बन जाएगी। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, कैन हो जाएगा इस प्रश्न के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो साथियों हमारे बहुत अच्छे तरीके से कोशिश करी है इस वीडियो को छोटे से छोटे फॉर्म में रखा जाए और सारी आवश्यक चीज़ों को कवर किया जाए, क्योंकि आपका एग्जाम बहुत ज़्यादा पास में आ चुके हैं, इतना समय भी नहीं है आपके पास कि आप दो दो तीन तीन घंटे के वीडियोज़ यहाँ पे देख पाए। तो कुछ मिनटों के अंदर हमने कोशिश करी है मॉडल से संबंधित जितनी भी जानकारी होती है वो दो वीडियोज़ के अंदर आपको देने का प्रयास किया गया है। आपको अगर ये प्रयास अच्छा लगता है तो साथ ही में वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, आपका कोई इंप्रूवमेंट का सजेशन है वो भी हमें बताएं और अपने साथियों के साथ शेयर करना भी इसे ना भूलें। मिलते हैं साथियों एक और नए वीडियो में, जहां पर हम आपके रीट मेंस में ही किसी और टॉपिक की बात करेंगे, इसी फॉर्म में, इसी तरीके से जिस तरीके से हम बात करते आ रहे हैं। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।